SBI ने हाली में एक सर्वे किया था और पता लगाया कि 2020 साल में लॉगडाउन और कोरोना वारिस के वज़ा से ओनलाइन ट्रांजेक्शन में 31% की बढ़ोती देखी गई है इंडिया में 31% की बढ़ोती मायने रखती है लोग इंटरनेट से जोड़ रहे हैं ऑनलाइन ट्रांजेक्शन कर रहे हैं खातों में पैसे भेज रहे हैं मातर अपने मोबाईल फोन से लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम गलतियां करते हैं और गलती से किसी और के खाते में पैसे भेज देते हैं उस सेनेरियो में है मैं क्या करना चाहिए आए इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ अगर आपने भी ये मिस्टेक किया है लाइथ में और आपने पैसे हो गई तो फिर आपको next step क्या लेना चाहिए सबसे 60 कुपाय क्या है जिससे कि आपके पैसे आपको वापस मिल जाएंगे इस देश के नियम आनुसार आईए इस वीडियो में हम जानते हैं आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें और अपने इस शैनल हिंदुस्तानी हेलपर को सबस्क्राइब करके बैल आइकेन प्रस कर लें ताकि आप इनफॉर्मेशनल वीडियोस देखते रहें और मुझसे परसनली जुड़ना हो तो डिस्क्रिप्शन में प्रोइड़ लिंक से इंस्टाग्राम पर फॉलो करें हेलो दोस्तों नमस्कार प्रियाग राज से मैं प्रवीन महुलियार इस नई वीडियो में आपका स्वागत है UPI की बात कल ले या वालेट्स की बात कल ले कई बार ऐसा होता है कि जब हम पेमेंट करते हैं अकाउंट नमबर एंटर करते हुए हम गलतियां कर देते हैं और वो पैसे किसी और के खाते में चला जाता है अच्छा जो अकाउंट नमबर हम गलती से डालते हैं अगर वो account exist ही न करता हो तो वो transaction made होती ही नहीं है वो fault बता देता है लेकिन अगर वो already किसी का transaction है पूरे देश में तो वो उसके खाते में पैसे चला जाता है और UPI वेगरा से तो instant हो जाता है IMPS और NEFT करते हैं तो RTGS में कुछ समय भी लगता है तो उस भी साथ कुछ किया भी जा सके अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने transaction कर दी आपके खाते से पैसे कट गए तो क्या करिए सबसे पहले तीन दिन के अंदर ही bank जाईए bank जाने के बाद manager को एक legit application देना पड़ेगा कि ये गलती से हुआ transaction है आपको अपने bank के करमचारियों को ये यकीन दिलाना होगा कि ये transaction गलती से हुए है क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा fraud भी करते हैं कि वो transaction किसी payment के लिए करते हैं और फिर बाद में कहा देते हैं कि हमें ये पैसा गलती से भेजती है ताकि हमें पैसा वापस मिल जाए आपको उनको यकीन दिलाना होगा कि ये transaction गलती से मेख हुआ है कोई deal नहीं है आप उस शक्त को नहीं जानते हैं फिर उसके बाद bank पता करता है कि वो शक्त कौन है जिसके account में आपने पैसे डाले हैं अगर वो same bank से है तो फिर काफी आसान procedure है लेकिन अगर ज़्यादा तरचांसे है कि वो same bank से नहीं है तो फिर आपको आपके bank वाले उसका bank address बता देंगे कौन से bank में उसका account है ये बता आपको खुद उस bank को contact करना पड़ेगा या फिर वो bank के आपके करमचारी उस bank को email लिखेंगे for further request इसके बाद का ये procedure है कि आप उनके bank से कहेंगे कि जिस भी account में पैसे transfer हुए है उस आदमी से हमारी बात करा दीजिए बात कराने के बाद का process ये है आपको उनसे request करना तरीका है आपको request करना पड़ेगा उनको मनाना पड़ेगा कि ये पैसे गलती से आप ये खाते से आप बेज दीजिए 50-60% chances में पैसे वापस भेज देता है इंसान लेकिन अगर इंसान के मन में खोट है या फिर आप उस इंसान को खोश पाते ही नहीं है तो फिर आप legal action ल आप online FIR भी कर सकते हैं काफी असान procedure है ये जो तरीका मैंने बताया है यही एक मात्र तरीका है पने देश में अगर आप गलती से पैसे किजी खाते में डाल देते हैं तो पैसे वापस लाने का और कोई तरीका नहीं है अगर वो आदमी आपको पैसे देने के लिए नहीं मानत बताएं नहीं तो उसको सजा होगी UPI में भी सेम प्रोसीजर होगा Google पे phone पे वगरा में भी सेम प्रोसीजर होना है आपको बता दूँ UPI में कई बार ऐसा होता है आप ट्रांजेक्शन में कर देते हैं पर सामने वाले के खाते में पैसे नहीं पहुंचते हैं और पैसे कट बता सकते हैं UPI का जो ट्रांजेक्शन है वो बैंक से सॉल्व हो जाता है आपको चिंता मुक्त रहने की जरुवत है यही पूरा सिस्टम है यही पूरा फंडा है अब इससे बचने के लिए गलती हमसे नहों क्या किया जाए दो बार अकाउंट नंबर डालना होता है कभी भ गलती हो गई है तो फिर एक छोटा ट्रांजक्शन में करिये मालगिए आपको किसी को एक लाग रुपए भेजना है तो आप उसको पहले सौ रुपए भेजिए और उससे पूंचिए कि आप ही खातेम पैसे आये हैं और जब पैसे चले जाए सौ रुपए तो बाकी के पैस इनफॉर्मेशनल टिप्स और ट्रिक्स बताते रहेंगे फिलाल के लिए दीजे मुझको इजाज़त जैहिन जै भारत